नमस्कार मित्रों, तो आज हम बात करेंगे रफ डायमंड की खरीदी के बारे में। अभी आप रफ डायमंड कोई भी परचेस करने जा रहे हैं तो सबसे पहले आपको क्या मालूम होना चाहिए कि आप सबसे पहले कौन सी रफ खरीदेंगे, यानी कि उसकी जात है वो कौन सी है, अफ्रीकन है, ऑस्ट्रेलियन है, सिंडिकेट है, किलवास है, ओडिसी है, या फिर कोई भी आप कोई भी रफ खरीदने जाए वो कौन सी माइंस या कौन से पत्थर की जो रफ डायमंड है वो खरीदने जा रहे हैं। उसके बाद उसका जो कलर है वो कौन सा आप खरीदेंगे, क्योंकि कोई भी रफ आप खरीदने जाएंगे तो आपको वो तो मालूम होना चाहिए ना कि वो रफ मैं खरीद के रीसेलिंग कर सकूंगा या उसका क्राफ्ट मैन्युफैक्चरिंग करके उसको मैं सेल कर सकूंगा, या फिर वो डायमंड है वो मैं पॉलिश बना के डायमंड मार्केट में मैं वो सेल कर सकूंगा। तो सबसे पहले आपको ये चॉइस करना है कि मैं कौन सी रफ डायमंड परचेस करना चाह रहा हूँ। इसका मतलब आप कोई भी रफ डायमंड खरीदने जाएंगे तो सबसे पहले आप प्राइस लिस्ट पूछेंगे। उसके बाद आपको ये भी डिसाइड करना है कि डायमंड में मेकेबल कितने परसेंटेज है। उसके बाद क्लीविंग का जो डायमंड आता है, यानी कि उसमें हम भार पाना करेंगे, उसका लेसर सोइंग करेंगे, उस पर चपका मार के उसका जो आगे की प्रोसेस है वो करेंगे, उसको मेकेबल या कास्ट बनाएंगे, वो है उन, उसका जो परसेंटेज है वो कितना है। और उसके बाद जो उसमें रिजेक्शन यानी कि आउट के डायमंड आते हैं वो कितने परसेंटेज है। तो सब मिला के आपको ये जो परसेंटेज है वो रखना है और उसके बाद आपको डायमंड खरीदना है। अभी रफ डायमंड आप खरीदने जा रहे हैं तब उसकी साइज़ भी मैटर करती है। आप कितनी साइज़ या फिर आपको स्टार, मेले, इलेवन कौन सा डायमंड चाहिए पॉलिश में, तो वो उस हिसाब से आपको डायमंड परचेस करना है। उसकी क्लैरिटी है वो भी आपको देखनी है, क्योंकि डायमंड आप परचेस करेंगे तब उसमें क्लैरिटी वाइज भी उसका असॉर्टमेंट आप कर सकते हैं कि उसमें क्लैरिटी भैया जब मैं उसको क्लीविंग करूंगा या उसमें से मेकेबल निकालूंगा तो उसकी क्लैरिटी है वो मुझे क्या रखनी है, डायमंड की जो साइज़ है उस हिसाब से मैं उसकी क्लैरिटी में क्या रख सकता हूँ। तो ये सारी की सारी बात आपको पहले से मालूम होनी चाहिए। अभी आपको मान लीजिए रफ डायमंड आप पहली बार ही परचेस करने जा रहे हैं तो अभी आप कोई भी डायमंड मार्केट में जो जिसको भी एक्सपीरियंस है उसको साथ में लेके जाइए और उसके बाद उसका जो भी अनुमान है वो भी आप अपने हिसाब से लीजिए और उसके बाद आपका जो अनुमान है वो भी लगाइए। दोनों का मैचअप करने के बाद आप रफ डायमंड परचेस कीजिए, क्योंकि आप डायरेक्टली रफ डायमंड मार्केट में परचेज़ करने जाएंगे तो आपको मालूम नहीं होगा कि भैया अभी ये डायमंड है उसमें मुझे चलो इसका कट आउट करना है, एक्सपीरियंस है, एसेटमेंट का एक्सपीरियंस है, लेकिन मार्केट का एक्सपीरियंस नहीं है ना, तो आप उसको सेल नहीं कर सकेंगे। क्योंकि कुछ भी आप बढ़िया से बढ़िया क्वालिटी बना लीजिए, उसके बाद उसको मार्केट में बेचने जाएंगे ना तो उसकी जो रफ की प्राइस है वो आपने काफ़ी ज़्यादा लगाई होगी, तो ऑब्वियसली जो मैन्युफैक्चरिंग होके डायमंड आपके पास आएगा उसकी भी प्राइस लिस्ट प्लस ही होगी।
तो ये सब मिला के रफ डायमंड की जो परचेजिंग आप कर रहे हैं ना, वो आप सबसे पहले देखिए आप क्या परचेस करना चाह रहे हैं, आप परचेस करके आए हैं, उसके बाद उसकी क्लीविंग की जो प्रोसेस है वो आप कैसे लेंगे। क्लीविंग की प्रोसेस हो गई, उसके बाद उसका जो रिजेक्शन है उसका क्या करेंगे। रिजेक्शन आप मार्केट में चलो सेल भी कर सकते हैं, लेकिन जो मेकेबल है उसमें से कितने परसेंटेज आपको बनाने हैं और उसके बाद आपको जो क्लीविंग की प्रोसेस है वो कट आउट करके आपकी जो कॉस्टिंग है वो क्या आएगी। तो ये सारी की सारी चीज़ें आपको प्री डिफाइन करनी है। रफ़ खरीदने जाए उससे पहले ये डिफाइन कर लीजिए कि मैं कोई भी रफ डायमंड परचेज़ करूँगा वो कितने हिसाब से करूँगा, कितने रुपये उसमें लगाऊँगा, उसके बाद उसमें से मुझे कितने परसेंटेज पॉलिश डायमंड चाहिए, जो मेरी क्लैरिटी के है वो इसमें से निकलेंगे या नहीं निकलेंगे, उसका जो कलर है वो मेरे हिसाब से आएगा या नहीं आएगा, ये सारी की सारी चीज़ आपको देखनी है। और उसके बाद आप कोई भी रफ डायमंड परचेस कर सकते हैं। अगर आपको अफ्रीकन रफ आपने कभी भी देखी होंगी या तोड़ी होंगी तो आपको मालूम होगा कि मुझे अफ्रीकन रफ ही चाहिए। अगर आपको ऑस्ट्रेलियन रफ देखिए, ऑस्ट्रेलियन रफ में आप वर्क कर रहे हैं, ऑस्ट्रेलियन का लस्टर आप देख के उसका पॉलिशिंग आपने पहले भी किया है तो वो भी रफ आप परचेस कर सकते हैं। लेकिन अपने हिसाब से रफ परचेस कीजिए, मार्केट में आपसे कौन सी रफ सेलिंग हो जाएगी उस हिसाब से आप उसका परचेजिंग कीजिए। और उसके बाद कोई भी रफ डायमंड है वो तोड़ने के बाद मार्केट का सर्वे भी कीजिए, तो ही आपको मालूम होगा कि जो मार्केट है वो अपडेट होता है, उसके साथ आप अपडेट है या नहीं है। जो रफ डायमंड आप खरीदेंगे वो आपने बढ़िया खरीदी है या नहीं खरीदी है।